नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मोटरवर्ल्ड में। मैं हूं आपका होस्ट ऋषभ और आज जो है मैं एक डिटेल वॉक अराउंड करने वाला हूं टाटा नेक्सॉन। ये अपने सामने जो कलर देख रहे हैं ये बहुत ही यूनिक कलर है जो कि आपका royal blue colour के अंदर है। और अगर इसके आप कलर को देखोगे ना तो ये बहुत ही मतलब प्यारा कलर है। इनफैक्ट जो ब्लू कलर होता है बेसिकली कुछ लोगों को पसंद नहीं आता है किस तरीके का ब्लू है, बट ये ब्लू जो है मुझे पर्सनली बहुत अच्छा लगा। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं हम लोग इसकी की से। उससे पहले जो है ये कलर जो है अभी लेटेस्ट ही आया है 2022 के अंदर। तो यहाँ पे आप इसके की को देख सकते हैं। ये सिंपल सी की है जो कि आपको हर एक टाटा के अंदर मिलती है, नेक्सॉन वगैरह या हैरियर वगैरह आप किसी में भी देख लो। तो इस पर ज़्यादा कुछ है नहीं बताने को, क्योंकि इस पर जो है आपको चार ही बटन पहले की तरह लॉक अनलॉक, और इससे अगर आप प्रेस करते हो तो आपका लाइट जो है वो ऑन हो जाता है। उसके अलावा जो आपको बूट रिलीज़ करने के लिए वो जो दिया गया वो भी मिल जाता है। तो चलिए हम लोग चलते हैं इसके फ्रंट प्रोफाइल पे। यहाँ पे आप इसके हेडलैम्प को चेकआउट कर सकते हो। तो हेडलैम्प की अगर बात करें तो सब कुछ पहले वाला यूनिट ही मिल जाता है। आपका हाई बीम जो है उधर आपको नॉर्मल बल्ब सेटअप जो है वो दिया गया, लो बीम जो है वो प्रोजेक्टर के अंदर आपको मिल जाएगा। डी आर एल्स जो है वो आपको यहाँ पे दे दिए गए हैं, आप देख सकते हैं ये रिफ्लेक्ट कर रहा होगा आपके स्क्रीन पे। बेसिकली सनशाइन जो है काफ़ी ज़्यादा ब्राइट है तो उसकी वजह से जो है थोड़ा सा वो क्लियर विजिबल हो भी नहीं पा रहा है। आपका फॉग लैम्प जो है वो इधर आप देख लो हेलोजन के अंदर ही आता है, आपको जो सिल्वर इंसर्टिंग है वो मिल जाती है। ऑल्दो कार जो है वो थोड़ी गंदी है क्योंकि बारिश का मौसम है और ये स्टॉक यार्ड में पड़ी हुई थी, तो उस वजह से जो है इसकी अभी जो है वॉशिंग वगैरह हो नहीं पाई है। तो यहाँ पे आप इसके टाटा को लोगों को देख सकते हैं, फ्रंट के अंदर ब्लैक पियानो फिनिशिंग वगैरह जो है वो भी मिल जाएगा आपको। सिल्वर इंसर्टिंग जो है बम्पर के अंदर वो मिल जाती है, प्लस टायर एलिमेंट्स जो है वो भी आपको विजिबल है रेडिएटर ग्रिल के पास, तो उसे भी आप देख सकते हो। आपका जो बूट है, सॉरी आपका जो बोनेट है उस पर जो है आपको क्रिच लाइन वगैरह वो भी आप देख लीजिए कुछ तरीके का मिल जाता है। साइड में अगर यहाँ पे आ जाए तो यहाँ पे जो है आप नेक्सॉन की जो एम्बोजिंग है वो देख सकते हैं। बेसिकली ये जो है प्लास्टिक का पार्ट है यहाँ पे जो आपको दिख रहा है। साइड में अगर आ जाए तो यहाँ पे आप इसके फेंडर को देख सकते हैं। फेंडर पे जो है आपको व्हील आर्च क्लैडिंग वो मिल जाती है। व्हील का डिज़ाइन यहाँ से आप देख सकते हैं। इसका टायर प्रोफाइल वगैरह क्या है वो भी जो है मैं आपको एक बार बता देता हूँ। दो सौ पंद्रह साठ आर सोलह नंबर का जो है इसके अंदर आपको अलॉय व्हील दिया गया है। फ्रंट के अंदर डिस्क ब्रेक मिल जाता है। और अगर आगे बढ़ जाए तो यहाँ पे आपको वारवीएम पे एलईडी इंसर्ट्स वगैरह वो जरूर मिल जाएंगे यहाँ पे। प्लस जो है यहाँ पे आपको व्हाइट कलर का एलिमेंट जो है वो यहाँ पे देखने को मिल रहा है। ये पूरा पार्ट जो है आपका ए पिलर जो है वो ब्लैक कलर के अंदर दिया गया है, बी पिलर जो है वो भी ब्लैक कलर के अंदर आता है। सी पिलर जो है यहाँ पे आपको कलर का वेरिएशन मिलेगा क्योंकि बॉडी कलर ब्लैक कलर सब कुछ मिक्स है यहाँ पे। प्लस ये वाली जो लाइनिंग है ये आपको व्हाइट कलर के अंदर दी गई है। बॉडी कलर डोर हैंडल्स आ जाते हैं, रिक्वेस्ट सेंसर वगैरह भी आ जाएगा। डोर पे जो है आपको क्लैडिंग वो भी मिल जाती है, तो आप देख सकते हैं। अगर रेयर में आ जाए तो यहाँ पे आपको रेयर व्हील के अंदर जो है ड्रम ब्रेक दिया गया है, डिस्क का ऑप्शन जो है इसके अंदर नहीं है। बैक प्रोफाइल को भी जो है यहाँ से आप देख लीजिए किस तरीके का क्या मिलता है। बैक प्रोफाइल के अंदर जो है आपको व्हाइट और ब्लू देखने में बहुत ही खूबसूरत लग रहा होगा। ये ऊपर वाला पार्ट जो है यहाँ पे बेसिकली क्या होता है कि जनरली कुछ कंपनी जो है क्रोम का इस्तेमाल करती है, बट टाटा ने यहाँ पे जो है व्हाइट कलर का इस्तेमाल किया है। टाटा का लोगो यहाँ पे आ जाएगा, उसके ठीक नीचे जो है आपका कैमरा आ जाता है। नेक्सॉन की बैजिंग वो भी आप देख सकते हैं। बूट रिलीज करने के लिए यहाँ पे आपको रिक्वेस्ट सेंसर वो मिल जाएगा, रिफ्लेक्टर भी इस साइड आपको मिल जाता है बम्पर के अंदर। यहाँ पे भी जो है आपको ट्राई एरो एलिमेंट्स वो देखने को मिल जाएंगे। सी शेप इंसर्टिंग जो है वो मिल जाती है।
प्लस पीछे की तरफ जो है इस पर आपको पार्किंग सेंसर्स वो भी दिया गया है। विंडशील्ड की अगर बात करें तो यहाँ पे जो है आपको वाइपर मिल जाता है, high mount stop lamp, defogger, spoiler सब कुछ दे दिया गया है। प्लस यहाँ पे जो है आपको लोकल फॉर वोकल की स्टिकरिंग जो है वो मिल जाती है। इसके अंदर जो है आपको सनरूफ भी आ जाता है, तो वो भी आप देख सकते हैं। हालांकि इसके अंदर जो आपको सनरूफ दिया गया है वो नॉर्मल वाला ही सनरूफ आता है, पैनोरामिक सनरूफ जो है वो नहीं आएगा। रूफ रेल्स वगैरह भी इधर आप देख सकते हैं, वो भी आ जाता है इस साइड में। इस साइड आप इसके फ्यूल कैप को देख सकते हैं। अगर इसके लाइट की बात करें तो यहाँ पे आप इसके रेयर एलईडी कॉम्बिनेशन आपको देख सकते हैं, जो कि एलईडी इंसर्टिंग के साथ यहाँ पे आपको दिया गया है। आपका जो हेलोजन वाला जो बल्ब है वो आ जाता है इंडिकेटर के अंदर, रिवर्स लाइट के अंदर। यहाँ से आप इसके को ड्राइवर साइड एरिया का व्यू वो देख सकते हैं। तो कुछ इस तरीके का व्यू जो है आपको मिल जा रहा है को ड्राइवर साइड एरिया का। एक बार पूरा कंप्लीट व्यू जो है यहाँ से आप देख लीजिए। उसके बाद हम लोग चलेंगे इसके इंटीरियर में। इंटीरियर में एज सच ऐसा कुछ है नहीं दिखाने को खास, तो इंटीरियर का डिज़ाइन जो है यहाँ से आप देख सकते हैं। इसके अंदर जो है आपको लाइट शेड का जो है इंटीरियर पूरा दिया गया है। प्लस यहाँ पे जो है आपको ब्लैक पियानो फिनिशिंग वो भी आ जाती है। स्पीकर की प्लेसिंग वहाँ देख सकते हैं यहाँ पे आप। और आपका जो अम्ब्रेला होल्डर वगैरह है वो इधर आ जाता है। प्लस यहाँ पे आपको लॉक लीवर वगैरह जो है वो भी आप देख लीजिए, फैब्रिक इंसर्टिंग वो मिल जाएगा यहाँ पे। अब डैशबोर्ड का डिज़ाइन जो है वो मुझे पर्सनली काफ़ी अच्छा लगा है, इतना प्रीमियम लग रहा है देखने में ना। ये जो डिज़ाइन आप देख रहे हो ट्राई एलिमेंट, प्लस इसकी जो फिनिश है इतनी ग्लॉसी फिनिश जो है इसके अंदर आपको मिल जाती है। इसका कलर कॉम्बिनेशन इतना सही है, बट जिस एरिया में हम लोग रहते हैं यहाँ पे थोड़ा सा गंदा हो सकता है, क्योंकि ये जो है काफ़ी डस्टी एरिया है। और यहाँ पे जो है आपको देख सकते हैं लाइन की इम्पोजिंग जो है वो आपको देखने को मिल जाती है। प्लस यहाँ पे आपको कप रखने के लिए सेपरेट सेपरेट जो कंपार्टमेंट्स है वो दे दिए गए हैं। आप इसमें अपना लैपटॉप भी या टैबलेट यहाँ पे रख सकते हो, यहाँ पे भी थोड़ा सा स्पेस मिल जाता है। तो चलिए हम लोग चलते हैं इसके ड्राइवर साइड एरिया की तरफ, और एक बार जो है वहाँ से हम लोग जो है इसके इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर वगैरह का भी चेकआउट कर लेते हैं और देखते हैं कि उधर जो है आपको क्या क्या मिल जाता है। तो ड्राइवर साइड डोर की अगर बात करें तो ड्राइवर साइड डोर जो है इधर से आप देख लीजिए, यहाँ पे कुछ इस तरीके का पैटर्न जो है यहाँ पे भी आपको दिया गया है। पावर विंडो का सारा कंट्रोल यहाँ मिल जाएगा, ग्लास वगैरह को इससे जो है आप लॉक अनलॉक कर सकते हो। प्लस अपने ओ को एडजस्ट करने के लिए आपको जो है जॉयस्टिक वो यहाँ पे दे दिया गया है। और ब्लैक इंसर्टिंग वगैरह जो है ये आपको यहाँ पे आ जाएगी। स्पीकर की प्लेसिंग जो है वो भी आप देख सकते हो। आपका एमरल होल्डर का स्पेस वो इधर आ जाता है, बॉटल होल्डर का स्पेस वो नहीं मिलता है। प्लस यहाँ पे जो है आपको रेड कलर का रिफ्लेक्टर वो जरूर मिल जाता है। सीट एडजस्टमेंट जो है वो आपको मैनुअली करना पड़ता है, मैनुअल वेरिएंट है तो उस हिसाब से आपको तीन पैडल जो है वो भी यहाँ पे दे दिए गए हैं। फ्यूल कैप रिलीज करने के लिए यहाँ पे जो है आपको लीवर वो दे दिया गया। स्टीयरिंग व्हील की अगर बात करें, अब इसका स्टीयरिंग व्हील जो है यहाँ से आप देख सकते हैं, इसके अंदर जो है आपको D cut flat bottom steering wheel आ जाएगा, जो कि लेदर रैप्ड स्टीयरिंग व्हील है। प्लस इसके अंदर जो है आपको ब्लैक पियानो फिनिशिंग वगैरह वो भी आ जाती है। यहाँ पे सेंटर में आपको टाटा का लोगो वो मिल जाएगा। क्रूज कंट्रोल से रिलेटेड सारे बटन जो है वो आ जाते हैं। इसके अंदर जो है आपको टिल्ट का ऑप्शन जो है वो मिल जाता है, टेलीस्कोपिक इसके अंदर नहीं आएगा, यहाँ से जो अपने वॉल्यूम वगैरह को रिलीज कर पाओगे। प्लस यहाँ पे जो आपको टॉगल्स वगैरह जो दिए गए हैं, आपका हेडलैम्प का टॉगल इस साइड आपको दे दिया गया है। उसके अलावा जो आपका वाइपर का टॉगल है वो आपको यहाँ पे दे दिया गया है। यहाँ से जो है आप इसके इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर को देख सकते हैं। बेसिकली ये इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर जो है ये सेमी डिजिटल फॉर्म में है। इसके अलावा जो है यहाँ पे आपको स्पीडोमीटर जो दिया गया है वो डिजिटली मिलता है। आपका आरपीएम मीटर जो है वो आपको एनालॉग फॉर्म में मिल जाएगा। फ्यूल लेवल इंडिकेशन वगैरह जो है वो आप इधर देख सकते हैं। एसी वेंट वगैरह जो है यहाँ पे आप देख लीजिए, इस पे जो है आपको क्रोम की सराउंडिंग वो मिल जाती है। सेंटर के अंदर जो है आप इसके इंफोटेनमेंट सिस्टम को देख सकते हैं जो कि हरमन कार्टन का है। और यहाँ पे जो है आपको A M F M voice command जैसे फीचर जो है वो मिल जाते हैं। Android Auto, Apple CarPlay, navigation जैसा फीचर जो है वो भी इसके अंदर आपको आ जाता है। यहाँ पे आप नेक्सॉन की इम्पोजिंग जो है वो देख सकते हैं। यहाँ पे दो एसी वेंट्स जो है वो मिल जाएगा। यहाँ पे आपको जो पार्किंग लाइट है वो भी दे दिया गया। ठीक नीचे आ जाए तो यहाँ पे आप सारे एसी से रिलेटेड जो भी कंट्रोल है, ऑटोमेटिक एसी जो है इसके अंदर आता है, क्लाइमेट कंट्रोल, तो उसका सारा कंट्रोल आपको इधर मिल जाता है। डिफॉगर वगैरह ऑन ऑफ करने के लिए, वेंटिलेशन केबिन के अंदर कैसा मेंटेन करना है उसका भी एक बटन यहाँ पे आपको दिया गया है। प्लस यहाँ पे जो है आपको एक एक्सप्रेस कूलिंग का बटन जो है वो भी मिल जाता है। अगर आपकी कार जो है वो ज़्यादा हीट टेम्परेचर में अगर आप खड़े करते हो तो एक्सप्रेस कूलिंग का बटन आप प्रेस करोगे तो आपके जो चारों विंडोज़ है वो रोल डाउन हो जाते हैं और जो इसकी जो मैक्सिमम स्पीड है एसी की वो उस पर काम करने लगता है। तो ये जो है काफ़ी बेहतरीन फीचर है जो कि इस सेगमेंट की कॉम्पैक्ट एसयूवी में जो है किसी के अंदर भी नहीं आता है। सिक्स स्पीड मैनुअल Transmission वाला वेरिएंट है, तो यहाँ पे आप सिक्स स्पीड मैनुअल Transmission को भी देख सकते हैं। मोड्स जो है वो आ जाते हैं, इसके अंदर रोटरी नोब्स दिया गया है जिसके अंदर जो है आप सिटी, इको, स्पोर्ट्स ये सब मोड जो है सेलेक्ट कर पाएंगे। थोड़ा सा स्पेस यहाँ पे दिया गया है, आर्मरेस्ट के नीचे भी थोड़ा सा स्पेस मिल जाता है, हालांकि स्लाइडिंग नहीं है, फिक्स है। आपका जो हैंड ब्रेक है वो आपको इधर दे दिया गया है। ग्लव बॉक्स मैंने आपको पहले ही दिखा दिया। इसका जो आई आर वी एम है वो मैनुअली एडजस्ट करना पड़ता है, ऑटो डिमिंग वगैरह का फीचर जो है वो नहीं आएगा। प्लस यहाँ पे जो आपको केबिन लैंप दिया गया है, रीडिंग लैंप, वो जो एलईडी के अंदर आ जाता है। सनरूफ ओपन करने के लिए यहाँ पे आपको बटन्स दिए गए हैं, तो जिसके थ्रू जो है आप यहाँ पे आप सनरूफ जो है ओपन कर पाओगे। छोटा सा ही सनरूफ मिलता है, हैरियर जैसा पैनोरामिक सनरूफ नहीं मिलेगा। तो चलिए हम लोग सनरूफ को बंद कर देते हैं। तो यहाँ पे जो आपको हेडरेस्ट वगैरह दिया गया है वो इसके अंदर जो आपको चार हेडरेस्ट मिल जाते हैं और चारों ही एडजस्टेबल है, आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर पाएंगे। सीट फैब्रिक की अगर बात करें तो यहाँ पे जो आपको फैब्रिक मिलता है, प्लस टाटा का जो ट्राई एरो एलिमेंट है वो पूरा आपको सीट पे यहाँ पे देखने को मिल जाता है। अब मैनुअली एडजस्ट करना पड़ता है, व्हाइट कलर के थ्रेड से जो इसकी पूरी ओवरऑल स्टिचिंग वगैरह जो है वो आपको देखने को मिल जाती है। सेकंड रो की अगर बात करें तो सेकंड रो जो है हम लोग यहाँ से ओपन करते हैं और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि सेकंड रो में जो है यहाँ पे आपको ब्लैक पियानो फिनिशिंग वो आ जाएगी, पावर विंडो का कंट्रोल वो भी आ जाता है। सीट का डिज़ाइन जो है यहाँ से आप देख लीजिए, कुछ इस तरीके का डिज़ाइन जो आता है इसके अंदर। दो एसी वेंट्स आ जाएंगे पीछे की तरफ और यहाँ पे जो है आपको पीछे में जो है लैंप वगैरह यहाँ पे आपको नहीं प्रोवाइड किया गया। बेसिकली रीज़न ये है कि आपका सनरूफ जो है यहाँ पे आ जा रहा है और उतनी स्पेस भी नहीं है, चार मीटर के अंदर की एसयूवी है, तो थोड़ा सा कंप्रोमाइज़ जो है यहाँ पे है। उसके अलावा जो है आपको आर्मरेस्ट जो दिया गया है यहाँ पे आपको आर्मरेस्ट जो है वो मिल जाता है, इसमें आपको दो कप होल्डर्स वो भी मिल जाएंगे। पीछे का लेगरूम का स्पेस वगैरह जो है काफ़ी डिसेंट साइज के अंदर मिल जाता है, तो वो भी आप देख लीजिए। पार्सल ट्रे वगैरह वो भी आ जाएगा। अब हम लोग इसको बूट को भी देख लेते हैं एक बार कि बूट में आपको कितना स्पेस मिलता है। ऑल्दो नेक्सॉन का बहुत सारा रिव्यू जो है आपने देखा होगा मेरे चैनल पे, बट ये जो था थोड़ा स्पेशल कलर था, मैंने सोचा क्यों ना इसका वीडियो जो है आपको बना के दिखा दिया जाए।
तो लोडिंग लिफ्ट जो है वो काफ़ी डिसेंट सा लोडिंग लिफ्ट है, तो सामान वगैरह अगर आप लिफ्ट करके इसके ऊपर रखते हो यहाँ पे तो इस तरीके की कोई प्रॉब्लम जो है नहीं आने वाली है। पार्सल ट्रे यहाँ से आप देख लीजिए। उसके अलावा सीट जो है आप सिक्सटी फोर्टी रेशियो में स्प्लिट कर सकते हैं। पंक्चर रिपेयर किट जो है वो भी आपको मिल जाता है, तो उसे भी यहाँ पे आप देख सकते हैं। इसका स्पेयर व्हील जो है यहाँ से आप देख लीजिए। इसकी प्रोफाइल जो है वो डाउन साइड पे है, one ninety five sixty R sixteen inch का दिया गया है। और ये जो है ब्रिजस्टोन का टायर है। तो चलिए फाइनली हम लोग जो है इसको बूट को बंद कर दिए हैं और चलते हैं हम लोग इसके फ्रंट प्रोफाइल में और देख लेते हैं कि इसके अंदर जो है आपको कौन सा इंजन मिलता है, क्या स्पेसिफिकेशन वगैरह है। तो इससे रिलेटेड जो भी है इसका जो इंजन वगैरह है, एक बार हम उसके बोनेट को ओपन करते हैं और देख लेते हैं कि यहाँ पे जो है आपको कौन सा इंजन मिलता है और कितना पावर वगैरह जो है जनरेट करता है ये। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे जो है आपको टाटा का इंजन प्रोवाइड किया गया है। इस इंजन से रिलेटेड क्या एग्जैक्ट स्पेसिफिकेशंस वगैरह है वो अपने डिस्प्ले पे आप चेकआउट कर सकते हैं। बेसिकली ये इंजन जो थ्री सिलेंडर वाला इंजन है, तो कोई भी ऐसा टेक्निकल या मैकेनिकल चेंज जो इसके अंदर नहीं किया गया, बट ये कलर जो है काफ़ी नया कलर था, तो इस वजह से जो मैं आपको वीडियो बना के प्रोवाइड कर रहा हूँ यहाँ पे, देख लीजिए। और बिल्ड क्वालिटी वगैरह जो है काफ़ी सॉलिड है, वो तो आपको पता ही है, वो बताने की कोई ज़रूरत नहीं है बार बार मुझे। तो सेफ्टी फीचर्स वगैरह क्या क्या आने वाला है, तो इसके अंदर जो है आपको एयर बैग आ जाएगा, ABS आ जाएगा, EBD आ जाएगा, रोल ओवर मिटिगेशन जैसे सेफ्टी फीचर्स जो है वो सब आ जाते हैं। इसकी प्राइसिंग वगैरह क्या होने वाली है, अगर आप वीडियो को धनबाद से देख रहे हैं तो एक जो है आपको एक शोरूम प्राइस दिख रहा होगा अपने डिस्प्ले पे, दूसरा जो है आपको ऑन रोड प्राइस दिख रहा है जो कि अप्रॉक्स है, पूरा एग्जैक्ट प्राइस नहीं है। एग्जैक्ट प्राइस जो है आप शोरूम पे आएंगे तो ही आपको पता चल पाएगा। तो वीडियो अगर आप धनबाद से देख रहे हैं तो शोरूम का जो कंप्लीट एड्रेस है वो डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, वहाँ से जाके आप जो है आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं शोरूम को। एक नंबर भी मैंने प्रोवाइड कर दिया है, तो वहाँ से लेके अगर आपको परचेस करना है या टेस्ट ड्राइव से रिलेटेड कोई भी क्वेरीज है तो वो जो है आप यहाँ पे आके पता कर सकते हैं। तो आज के इस वीडियो में फिलहाल इतना ही, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। तब तक से अगर चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को हिट कर ले, ताकि जो वीडियो अपलोड करूँ आपको फटाफट से जो है नोटिफिकेशन वगैरह मिल जाए। तो आज के इस वीडियो में फिलहाल इतना ही, धन्यवाद।